क्या समाजवादी पार्टी के कई विधायक योगी के संपर्क में हैं? क्या अखिलेश का मानसून ऑफर उनके लिए ही भारी पड़ने वाला है? क्या योगी को सीएम की कुर्सी से हटाने का सपना देखने वालों को करारा झटका लगने वाला है? ये सवाल यूं ही नहीं उठ रहे हैं, बल्कि ये सवाल उठने लगे यूपी विधानसभा के अंदर से आई एक तस्वीर के आने के बाद। भूमिका ना बांधते हुए सीधे आपको पहले वो तस्वीर दिखाते हैं। ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं ये विधानसभा के अंदर की है, जहां cm yogi के आते ही सिर्फ सत्ता पक्ष ने ही नहीं, विपक्ष के नेताओं ने भी उन्हें सम्मान दिया। किसी ने झुककर पैर छुए तो किसी ने नमस्कार किया, तो किसी ने आंखों से ही योगी के प्रति अपना सम्मान, अपना आभार जता दिया। विधानसभा के अंदर से विपक्ष के बीच योगी की लोकप्रियता की ये तस्वीर चर्चा का विषय बन गई है। हर तस्वीर की अपनी अलग कहानी है। उन्हीं तस्वीरों में से एक तस्वीर है योगी और सरधना सीट से विधायक atul pradhan के मुलाकात की ये तस्वीर। तस्वीर में दिख रहा है कि atul pradhan भी योगी के मुरीद हैं। जाहिर है ये तस्वीर सपा प्रमुख अखिलेश यादव की चिंता बढ़ा सकती है। यही नहीं, इस तस्वीर को देखकर जानकार तो ये भी कह रहे हैं कि योगी ने विधानसभा में उनके प्रत्याशी को हराने वाले को भी अपने आगे झुका दिया। ये तस्वीरें कहीं ना कहीं अखिलेश के मानसून ऑफर का करारा जवाब है। ये तस्वीर कह रही है कि योगी ने प्लान भी तैयार कर लिया है। आखिर क्यों atul pradhan और योगी की ये तस्वीर अखिलेश की नींद उड़ा सकती है? इसे समझने के लिए atul pradhan के बारे में भी जानना होगा। तो आपको बता दें कि atul pradhan ने अपने करियर की शुरुआत छात्र नेता के तौर पर की थी। atul pradhan सपा छात्र सभा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे हैं। atul pradhan पहली बार सरधना सीट पर 2012 में सपा के सिंबल पर विधानसभा का चुनाव लड़े। हालांकि atul pradhan अपना पहला चुनाव हार गए। उस समय भाजपा के sangeet som ने इन्हें हरा दिया था और ये तीसरे नंबर पर रहे थे। इसके बाद से उनकी पहचान सपा नेता के रूप में होने लगी। इनका कद लगातार बढ़ने लगा। अखिलेश यादव जब मुख्यमंत्री थे तो atul pradhan ने कस्बा फलावदा में 21 मार्च 2015 को सद्भावना रैली का आयोजन कराया था। इस रैली में समर्थकों की बड़ी भीड़ पहुंची थी, जिससे atul pradhan छा गए और अखिलेश यादव के करीबियों में शामिल हो गए। नतीजा, साल 2017 में भी सपा ने एक बार फिर अतुल को ही प्रत्याशी बना दिया। इस बार भी उन्हें हार मिली। भाजपा के sangeet som जीते, लेकिन 2022 में कहानी पलट गई। 2022 विधानसभा चुनाव में सरधना सीट पर पहली बार साइकिल दौड़ी। सपा रालोद गठबंधन के atul pradhan 18,160 वोटों से जीते।
उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी भाजपा के फायर ब्रांड नेता Sangeet Som को हरा दिया। इसके बाद समाजवादी पार्टी ने इन्हें लोकसभा भेजने के बारे में सोचा और मेरठ से अरुण गोविल के खिलाफ मैदान में उतार दिया, लेकिन समाजवादी पार्टी का यह दांव फेल हो गया और मेरठ का किला सपा नहीं जीत सकी। और अब जब अखिलेश के उसी करीबी विधायक ने योगी के सामने सिर झुकाया तो सियासी महकमे में चर्चा होने लगी कि योगी ने उसे झुकाया जिसने उनके प्रत्याशी को हराया। तो इस खबर पर आपकी क्या राय है, आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके अपनी राय दे सकते हैं।